अमेरिकी अंतरिक्ष यान मेसेंजर को बुद्ध ग्रह के लिए 2004 में रवाना किया था इस यान को 3 अगस्त 2004 को अमेरिकी अंतरिक्ष एजनसी नासा ने लांच किया जिसके बाद 18 मार्च 2011 को यान ने बुद्ध ग्रह का चक्कर लगाना शुरू किया और मार्च 2012 तक साल भर का मिशन पूरा किया नासा का मानाव रहित अंतरिक्ष यान मैसेंजर मिशन पूरा कर चुका था लेकिन इंधन खत्म होने की वजह से वो बुद्ध ग्रह की से टकरा गया जिसके बाद नासा का ये 16 सार पुराना यान नश्ट हो गया नासा ने बताया कि रोबोटिक अंतरिक्ष यान मैसेंजर का इंधन खत्म हो चुका था 3.91 कीलो मीटर प्रतिस सेकेंड की रफतार से चल रहे यान की टकर से बुद्ध की सतह पर करीब 16 मीटर व्यास का गठा बन गया पिछले 16 साल तक धरती से इस यान का नियंतर करने वाले वैग्यानिकों ने मिशन को सफल करार दिया बता दे इस अंतरिक्ष यान ने बहत कम उचाई से ग्रह का आउलोकन कर तस्वीरें खीचने और ग्रह के बारे में अभुद पुरो जानकारी जुटाने के काम को वही कई सालों की लड़ाई के बाद आज ही के दिन यानी 3 अगस्त 2012 को महिलाओं के प्रती होने वाले यौन उत्पीडन के खिलाफ कार्यस्थल पर सुरक्षा विधेयक 2010 को लोकसभा के शीत कालीन सत्र में पेश किया गया जिसे केंद्रिय मंत्री मंडल ने मंजूरी दे दी इस कानून का उलंगन करने पर 50,000 रुपए की जुर्माने का प्रावधान किया गया अगर बार बार इसका उलंगन किया जाता है तो जुर्माने की राशी बढ़ा दी जाएगी और जिस कार्यस्थल पर ऐसा होगा उसका लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन रद किया जा सकता है इस विधेयक के मकसद को स्पष्ट करते हुए बताया गया कि संगठित और असंगठित दोनों ही छेत्रों में कामकाजी महिलाओं की संख्या बढ़ रही है ऐसे में सरकार कंभीरता से महसूस करती है कि उन्हें कामकाज का अनुकूल व सुरक्षित माहौल दिया जाए ताकि भी निर्भय होकर अपना काम कर सकें बिल में कहा गया है कि कारेस्थल पर महिलाओं को यौन उत्पीडन से संग्रच्छड देने के लिए एक आंत्रिक कमेटी बनेगी जो यौन उत्पीडन का मामला सामने आने पर मामल की जांच करेगी